नमस्कार, मेरा नाम है भूमिका और आज हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे अपने पार्टनर के बारे में। प्यार का रिश्ता बहुत ही खूबसूरत होता है। हर किसी की ख्वाहिश होती है कि उसकी जिंदगी में कोई ऐसा हो जो उसे बेइंतहा मोहब्बत करे। प्यार का रिश्ता तो खूबसूरत तो होता ही है, परंतु ये बहुत ही नाजुक भी होता है। प्यार के रिश्ते भरोसे पर टिके होते हैं। अगर इन रिश्तों के बीच में धोखा और अविश्वास आ जाए तो वही रिश्ता काफी कमजोर हो जाता है। आजकल के युवा प्यार के रिश्तों में बांधना तो चाहते हैं, परंतु वो प्यार का सही मतलब नहीं समझ पाते हैं और वो इस चक्कर में कुछ ऐसा कर जाते हैं जिसके बाद उनका प्यार का रिश्ता नफरत के रिश्ते के रूप में बदल जाता है, जिसकी वजह से उनका जीवन तनावग्रस्त हो जाता है। आजकल के युवाओं में प्यार का एक अलग मतलब होता है। वो प्यार को एक ज़रूरत को पूरा करने का ही रिश्ता मानते हैं। इस चक्कर में वो अपने साथी को धोखा देना शुरू कर देते हैं। ये सिर्फ लड़के ही नहीं बल्कि लड़कियां भी करती हैं। आजकल एक साथ कई सारे बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड बनाने का ट्रेंड शुरू हो चुका है। अगर आप भी किसी से प्यार करते हैं और आपको भी लगता है कि कहीं आपका प्यार आपको धोखा तो नहीं दे रहा है, इस बात को जानने के लिए आप निम्न लक्षणों को ध्यान से पढ़ें और जानें कि आपका पार्टनर आपको धोखा तो नहीं दे रहा। आजकल लोगों को ज्यादातर सोशल मीडिया पर ही प्यार हो रहा है। ऐसे में आजकल के युवा एक साथ कई अफेयर करते हैं। इस दौरान वो अपने प्यार से सच छिपाने लगते हैं। अगर आपका साथी आपको अपना मोबाइल छूने न दे, अपने दोस्तों से न मिलवाए, ज्यादातर बात छिपाए और टालमटोल करे तो आप समझ जाइए कि वो आपके साथ चिट कर रहा है या रही है। इस मामले में आपके उसके अगल-बगल से पता कर सकते हैं, उसका फेसबुक और सोशल अकाउंट से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आपके इस छानबीन से उसे बुरा भी लगेगा, परंतु आप एक दुखद भविष्य से बच जाएंगे। जब आपके सामने किसी दोस्त की तारीफ होने लगे। प्यार के रिश्ते में कई बार ऐसा होता है कि आप अपने साथी के साथ बैठे हो और वो किसी और की चर्चा में व्यस्त है। अगर आपका साथी आपके बजाय अपने या आपके दोस्त या सहेली की तारीफ करने लगे तो समझ जाइए कि आपके रिश्ते के बीच में तीसरे की एंट्री हो चुकी है। भले ही आपको लगेगा कि जिसकी तारीफ हो रही है वो अपना दोस्त ही है, तो आप गलतफहमी के शिकार हैं। दरअसल इस तरह के हालत ज्यादातर दोस्तों की वजह से ही बनते हैं।
दोस्त आपके जिंदगी के खास हिस्सा होते हैं, परंतु इस तरह के नाजुक रिश्तों में कई बार वो कांटा बनने का काम भी करते हैं। इस बात पर ध्यान रखें, परंतु अपने साथी पर भरोसा भी रखें। अब अपने साथी पर बेवजह शक न करें, वरना आपका रिश्ता यूँ ही कमजोर हो जाएगा। नजर अंदाज करना। अगर आपका साथी आपकी किसी बातों को सीरियस तरीके से नहीं ले रहा है और आपकी बातों को टाल रहा है, तो समझिए वो आपको नजरअंदाज करने लगा है, जिसका मुख्य कारण यह हो सकता है वो आपसे दूरी बना रहा रही है। ऐसी परिस्थिति में आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। आपके सामने आए हुए फोन को काटना। हम अक्सर ऐसा देखते हैं कि जब आप अपने साथी के साथ होते हैं तब उसे कई ऐसे कॉल आते हैं जिसे वो आपके सामने रिसीव नहीं करते हैं और काट देते हैं, या उसे कहते हैं कि बाद में बात करते हैं या दूर जाकर बात करके आते हैं और आपके पूछने पर टालमटोल कर देते हैं। इसका मतलब है कि वो आपसे कुछ छिपा रहे हैं। दिखावा ज्यादा करने लगे। अक्सर ऐसा होता है कि आपका पार्टनर ज्यादा पैसे वाला नहीं हो, परंतु वो दिखावा ज्यादा करता हो, वो हर जगह प्रदर्शन करता हो और खुद को हाई प्रोफाइल शो करने में लगा रहता हो। ऐसे लोगों से भी सावधान रहने की आवश्यकता है। इस तरह के व्यक्ति अपने को शो करने के चक्कर में कुछ भी कर जाते हैं, जिससे उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस तरह के लोग पैसे के चक्कर में कुछ भी कर सकते हैं, इनसे बच के रहना ही ज्यादा बेहतर है। ऐसे लोग आपके भविष्य के लिए बेहतर साबित नहीं होते हैं। फिजिकली क्लोज होने की कोशिश में रहने वाले आजकल के युवा वर्ग प्यार को महज एक जरूरत पूरा करने का जरिया मानते हैं। लोगों में प्यार के प्रति श्रद्धा बहुत ही कम होती है, परंतु शारीरिक नज़दीकियों में ज्यादा लगाव होता है। ऐसे व्यक्ति आपको ज्यादा दिन तक साथ नहीं दे सकते हैं। प्यार दिल से होता है, परंतु अगर आपका साथी आपके जिस्म से मोहब्बत करने के लिए प्रेरित करने लगे तो आप समझ जाइए कि वो सिर्फ अपना मतलब निकालने के लिए आपसे प्यार का नाटक कर रहा है। ऐसे मजनू हर मुलाकात में शारीरिक स्पर्श सुख पाने के फिराक में ज्यादा होते हैं। इसके अलावा वो आपको सेक्सी मैसेज भेज आप पर प्यार जताते हैं। ऐसे लोग प्यार के काबिल बिल्कुल नहीं होते हैं। ये लोग भविष्य में आपका साथ नहीं दे सकते, इसलिए सोच समझकर अपने साथी का चुनाव करें जो आपकी भावनाओं का कद्र न करे। अक्सर ऐसा होता है कि आपके पार्टनर आपसे प्यार तो करता, परंतु वो आपकी भावनाओं का ख्याल नहीं रखता हो या रखती हो, तो ऐसे साथी से आपको सतर्क रहने की जरूरत है।
प्यार सिर्फ बोलकर ही नहीं किया जाता है, उसके लिए एक दूसरे के प्रति मन में सम्मान भी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका साथी आपकी भावनाओं का ख्याल नहीं रखता हो, आपको सार्वजनिक जगहों पर बेइज्जती करता हो या सबके सामने डांट देता हो तो ऐसे लोगों से सतर्क रहने की आवश्यकता है। प्यार में मीठी नोकझोंक तो होती रहती है, परंतु ये नोकझोंक अगर प्यार से सुलझ जाए तो रिश्ता बेहतर हो जाता है, परंतु अगर भावनाओं का कद्र नहीं हो तो वो रिश्ता निभाना बेकार है। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।